पिछले काफी सालों से मैंने पैसो को लेके खूब संघर्ष किया है मुझको नहीं समझ में आ रहा था कि मैं तनी मेहनत कर रहा हूँ और तब भी मेरी जिंदगी में कोई सफलता नहीं मिल लेके पैसो को लेके मैंने खूब पढ़ा, मैंने खूब knowledge gain की क्योंकि मैं जानना चाता था कि मुझसे गल्ती क्या हो रही है और इस वीडियो में मैं आपको अपनी तीन साल की knowledge समझाने जा रहा हूँ इस वीडियो में मैं आपको ड्रॉ करके लिख के ढंक से समझाऊंगा कि actual में हमसे एक गलती क्या हो रही है जिसने ये चीज समझ ली अपनी जिंदगी में अमल कर ली उसे पैसो कर ले के कभी भी संखर्ष कोई भी स्ट्रगल नहीं करना पड़ेगा ये तो मेरी guarantee आपसे सो बिना किसी देरी के चलिए स्क्रीन पर आते हैं समझते हर चीज़ मैंने आपको अच्छे समझाने के लिए एक डाइग्राम ड्रॉ किया हुआ है और इसकी heading है unknown reality unknown reality का क्या मतलब हुआ एक reality है जो इस समय मेरी जिंदगी में चल रही है for example let's say कि आप इस समय महीने के 10,000 रुपे कमा रहे for example अब आपको पता है कि भाई मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ हफते में 6 दिन मैं काम करता हूँ 10-10 घंटे काम करता हूँ सिर्फ मुझे 10,000 रुपे मिलने है और इस 10,000 रुपे से मेरा कुछ होने वाला नहीं है मुझे अपना परिवार्च लाना है तो मेरा mindset क्या है कि मुझे 50,000 रुपे चाहिए हो सकता है कि आपको चाहते है कि आप मुझे 1,000,000 रुपे चाहिए बहुत सी चीज़े है भाई जिन्दगी में या तो बहुत कुछ है कमी थोड़ी ना है mindset है हमारा हमको 5,000,000 भी चाहिए हो सकता है 10,000,000 भी चाहिए समझे बात को जो heading है वो है unknown reality यानि कि ये सारी realities है आपकी जिन्दगी में इस समय सिर्फ 10,000 रुपे की reality चल रही है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आने वाले समय में आप 50,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 और अगर आप सोचेंगे कि मैं महीने के 20 लाग रुपए कमा रहें और अगर आप सोचेंगे कि मैं महीने के 20 लाग रुपए कमा रहें तो आपका conscious mind accept नहीं करेगा वो कहेगा कि नहीं ये गलत है क्योंकि हमको अपने conscious से subconscious mind को program करना होता है जो पूरे emotions पे based है तो अगर मैं jump लगा रहा हूँ 10,000 से 50,000 रुपए में तो कहीं न कहीं कहीं न कहीं अगर आप उस पे जो मैं आपको अभी बताऊँगा next step में कि मुझे क्या क्या steps लेने चाहिए पहले हमको समझना है कि हमको jump कहां से करना है जो मेरी unknown reality है मुझे jump कैसे करना अगर 10,000 से मैं सीधे 10 लाग पर करूँगा तो वो courage कर देगा मेरा mind लेकिन अगर मैं 10,000 से 50,000 रुपए में jump करूँगा तो वो धीमे-धीमे accept करने लग जाएगा यह हमको समझना बहुत ज़रूरी है यह छोटी-छोटी important factors है जो हम समझते है manifestation process में अगर आप really serious से अपनी life को लेके क्योंकि हर चीज मैं इस वीडियो में नही समझा सकता लेकिन art of manifestation में मैंने बताया है जिसमें 7-8 घंटे के lecture से लोग ले रहे हैं अपनी जिंदगी change कर रहे हैं if you are really serious नीचे description में जाके वीडियो देखिए join करिए और फिर मुझको बताईगा कि आपकी जिंदगी में कितने बदलावाए क्योंकि मुझे guarantee है कि आप श्लाक या 20 लाक रुपे कमाना अब उसमें फरक क्या है उसमें फरक बाहर की दुनिया में तो फरक है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि जो बाहर की दुनिया में चला है वो मैं अंदर की दुनिया में accept करूँ मेरा inner world ये बोलता है कि जो भी मैं accept करूँ गा वो मेरे outer world में automatically produce ह होने लग जाएगा, यानि कि असली जंग मेरी यहां चल लई है, जब मैंने यहां पर विजय प्राप्त कर ली, तो automatically बाहर की दुनिया में मेरे को ऐसे लोग, ऐसी situations, ऐसे scenarios रकराएंगे जो मुझे मदद करेंगे उस सपने को, उस पैसे को हासल करने में, और मैंने यही चीज समझी, यही चीज जाना, और उसके बाद मैंने तीन steps लिए, और जब मैंने इन तीन steps लिए, तो पिछले एक साल से मेरी जिन्दगी बिकल पलट चुकी है when it comes to money, और बहुत जल्दी से मैं आपको यही तीन steps समझाने जा रहा हूँ, understand करने के लिए, तो यह हैं हमारे action steps, उप, sorry, यह हैं हमारे action steps, अब action steps का क्या मतलब हो, यह नहीं हुआ कि खूब महनत करनी है, मुझे बाहर जाके grind करना है, खूब महनत करनी, नहीं, action से मेरा मतलब है mind का action, जैसे मैंने कहा कि यहां पर जिसने विजय पराप्त कर ली, वो जिंदगी में successful हो गई होगा, यह मेरी guarantee है, तो action क्या है, action है, is, पहला step is to new you, आपका एक नया अवतार, जो आपको समझना, जानना बहुत जरूरी है, और इस नए अवतार की तीन factors होते हैं, पहला I, that is, identity, what is my identity as per the new you, यानि कि मेरी जो नई identity है, अगर आप महीने के 10,000 रुपे कमा रहें, तो आपको जम करना है 50,000 रुपे में, मेरी नई identity यह है कि अब मैं 50,000 रुपे महीने कमा रहा हूँ, आपकी example के तौर पर अगर आप 25,000 रुपे कमा रहें, तो आप 75,000 रुपे, जो भी आपकी according, आपको ठीक लगता है कि हाँ मेरा mind accept कर लेगा, this is your new identity, फिर F से मेरी होती है feelings, यानि कि अब मेरी feeling क्या है, what is my lifestyle, what is my lifestyle, यानि कि अब मैं अगर जब मैं mall जा रहा हूँ, तो मुझे 2-3-3,000 रुपे की t-shirts मिलने ही, तो मैं खरीद लेता हूँ उसको, मैं सोचता नहीं, यह पहले तो मैं उस showroom में जाने से भी डरता था, क्योंकि मुझको पता है कि वहाँ बहुत expensive कपड़े, now my lifestyle has changed, तो यानि कि मैं action ले रहा हूँ अपने mind से, मैंने अपनी identity change की, वहाँ से मेरी feelings बदली और मेरी lifestyle change हो रही है, तो मैं अपने mindset में changes ला रहा हूँ, धीमे धीमे आप इसको changes करना शुरू करिए, अपनी शहर में जाके सबसे महंगी coffee पीजे जाके, और सोचिए कि मेरे पास खूब पैसे हैं, बैठिए महाल देखिए, वहाँ पर कैसे लोग आते हैं, अपनी शहर का सबसे महंगा gym join करिए, जहाँ पर देखिए जाके कि कैसे कैसे, क्यों कि आप जितना महंगा gym join करेंगे, वहाँ पर 1% population आएगी तो आप वैसे करूंगा, जब होगा तब मैं खुश नहीं होगा, नहीं, अभी हो रहा है, this is happening right now, मेरी identity change हो चुकी है, मेरी feeling positive है, मेरी lifestyle बहुत अच्छी हो गई है, होगी नहीं, हो गई है right here, right now, this is it, feeling is the secret, और इस feeling को हमको अपने अंदर hold करके रखना है, और वहाँ से मेरे आता है new thoughts, यानि कि मेरे एक नया affirmation हो जाएगा, तो मैं start करूंगा, I am, यहाँ से मेरी identity, क्या थी, कि अब मैं महीने के 50,000 रुपे कमा रहा हूँ, वहाँ से मेरी feeling, मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत confident हूँ, मैं बहुत अच्छा feel कर रहा हूँ, मेरे घर में बहुत अच्छा महौल है, क्योंकि सब मुस्पे बहुत ज़्यादा proud है, और वहाँ से मेरी lifestyle, मेरी lifestyle अब change हो गई है, मैं अपने family, friends को हर जगा घुमाता हूँ उनको treat देता हूँ, सब बहुत खुश है, तो ये मेरा एक नया affirmation हो जाएगा, जो मेरा एक नया action step है, यानि कि मेरे mind में मैं इसको repeat कर रहा हूँ again and again and again, तो जब मैं ये तीन चीज़े कर रहा हूँ, तो जो मेरी एक current reality थी, जो 10,000 रुपे वाले इंसान थी, जो हमेशा रो वो खुश है, वो अच्छा feel कर रहा है, वो लोग की मदद कर रहा है, वो अच्छी जगा जा रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे, और जब वो चीज़ यहाँ पे बदलेगी, यानि कि inner world में वो चीज़ बदलेगी, तो outer world में automatically change हो जाएगा, तो comment में लिखिये है कि actual में आपकी FM करिए, और एक चीज़ और मैं पताना भूल गया, जो बहुत जादा important है, कि इस समय जब आप ये कारे करेंगे, हो सकता है कि आप महीने के 10,000 रुपे कमा रहे हो, और जब आप ये कारे करेंगे, तो हो सकता है कि आपके पैसे गायब हो जाएं या डूब जाएं या आप सी नुवर्ज ब्रहमार्ण आपको टेस्ट कर रहा होता है, कि क्या आप डिजर्फ करते हैं क्योंकि आप चलांग लगा रहे हैं, 10,000 से सीधे 50,000 या एक लाग पे हैं, और आप कह रहे हैं कि यार ये तो वरकी नहीं करता है क्योंकि मैं 10,000 से सीधे 1,000 पे आगया, इसका क्या रीज़न है, इसके तीन स्टेप्स है कि ब्रहमार्ण आपकी टेस्ट क्यों ले रहा है, और ये मैंने अल्रड़ी इस वीडियो में आपको समझाया हुआ है, तो आप इस वीडियो को चेक करिए, अंडिस्टैंड करिए, और मुझको बताइए कि ये वीडियो कैसा लागा, I hope इस वीडियो ने आपको सोचने पर मजबूर कर दिया होगा और आज से आप अपनी जिन्दगी चेंज करेंगे